नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भी आज का जो वीडियो है वो बहुत बढ़िया है और बहुत सारी चीज़ों को मैंने कवर करने की कोशिश की है, तो एंड तक ज़रूर देखना कि किस तरीके से आप कौन-कौन से प्लांट लगा सकते हो। बहुत सारे तरीके होते हैं दोस्तों पौधों को उगाने के। ज़रूरी नहीं है कि आप बीज से ही उगाओ या आप नर्सरी से ही लाओ, आपके पास इतने सारे ऑप्शन है घर में पौधों को उगाने के लिए। तो जितने भी मुझे ध्यान आते जाएंगे मैं आपसे शेयर करती जाऊंगी और उन उन तरीकों से पौधों को उगा के आप नए नए plants भी बना सकते हो और अपने घर में बहुत सारी हरियाली फैला सकते हो बिना किसी भी बाहर की सेवा लिए। तो कोई नर्सरी में जाने की ज़रूरत नहीं है और कोई आपको ऐसी ज़रूरत नहीं है कि आपके पास सीड हो इस चीज़ के। हाँ, एक बार देखो ज़रूर आपको अवेलेबल करनी होगी वो चीज़, लेकिन उसके बाद मल्टीप्लाई करना उनको सब कुछ आपके हाथ में है। और जैसा कि ये मौसम चल रहा है कटिंग लगाने का दोस्तों, तो जो प्लांट लगे हुए हैं और जिनकी आपने प्रूनिंग की है, कम से कम उनको तो ज़रूर उगाओ आप। और बिल्कुल जो हमारे इतने सुंदर सुंदर ये पौधे घर में लगे हुए हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि हम इनको उतना ही रखें जितने हमारे पास हैं। ये हमें चाहिए कि हम इन सबको मल्टीप्लाई करें, चाहे वो किसी भी मेथड से करें, चाहे कटिंग लगा के करें, चाहे सीड उगा के करें। और दोस्तों जो सीड वाले पौधे हैं ना, वो तो देखो अपने आप से ही उग जाते हैं और कुछ के आपको बल्ब इधर उधर लगाने पड़ते हैं, जैसा कि मैं अभी आपको दिखा रही थी। इस छोटे से डब्बे में ना मैंने अभी कुछ दिन पहले छोटे छोटे बल्ब लगाए थे रेन लिली के, तो अब थोड़े दिन में भर जाएगा। तो ये छोटी छोटी सी एक्टिविटीज़ हैं जो आपको अपने garden में करते रहना होगा। ये नहीं कि आप ये कहो मेरे पास ये चीज़ होगी तभी मैं ये करूँगा या करूँगी। तो ये देखो, तो ये बहुत सारे पौधे हैं, इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। इसमें कनेर के भी हैं, इसमें येलो बेल्स के भी हैं, हिबिस्कस के भी हैं, बोगनविला की भी कटिंग है, एकालीफा है इसमें, और भाई गुलाब की भी है, और मतलब बहुत सारी हैं। तो ये सारी कटिंग वही है जो मैंने plants की प्रूनिंग की थी और बिल्कुल आपने फेंकना नहीं है। अगर आपके पास उस टाइम भी टाइम नहीं है ना, तो आप इस तरीके से डब्बे में पानी में इनको रख सकते हो और जब आपका टाइम लगे जब आप इनको लगा लो। तो मैंने भी ये रख रखी है अभी और इसमें अच्छे ग्रो कर रही थी, फिर मैंने इनको हटाया नहीं क्योंकि अब थोड़ी सी ना धूप ज़्यादा होने लगी है garden में, थोड़ा सा इनका कैलस अच्छा सा मजबूत बन जाएगा या किसी में जड़ भी बन जाएगी ना, तो फिर जहाँ मुझे जिस प्लांट के साथ इनको शेयर करवाना है मैं उस प्लांट के साथ इनको करा दूंगी और उन्हीं plants के साथ कराऊंगी जिनके साथ कि इसका मैच होगा और मल्टी मल्टी वैरायटी के plants एक ही गमले में तैयार हो जाएंगे। और कुछ ही दिन पहले दोस्तों मैंने वो सीक्रेट भी आपके साथ शेयर किया था कि किस तरीके से आप एक ही गमले में बहुत सारे पौधे उगा सकते हैं। वो वाला एक बार वीडियो देख लेना कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट है और कौन-कौन सी आपने बातें ध्यान रखनी है जब आप कई सारे प्लांट एक साथ एक पोट में इकट्ठे करते हो। तो ये भाई बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो कि कटिंग के ज़रिए बड़े आराम से हम उगा सकते हैं। चाहे हम अपने घर में प्रूनिंग करें और चाहे बाहर कोई प्रूनिंग कर रहा हो, कोई माली कर रहा हो, या आप किसी garden में जाते हैं बाहर, वो कटाई छटाई कर रहा हो पौधों की, तो वहाँ से भी आप उठा के ला सकते हो। और ये देखो सब में आप ग्रोथ देख रहे हो ना, कुछ ना कुछ देखो हरी हरी पत्तियाँ निकल रही हैं। अदरवाइज तो पत्तियाँ मैंने सारी हटा दी थी, अभी जो ग्रोथ आ रही है ये पानी में रहने के कारण आ रही है। और कुछ बातें मैंने आपको बताई भी थी कि कटिंग लगाते वक्त आपने कौन कौन सी सावधानी बरतनी है और क्या चीज़ आप ऐसी आ, आप कटिंग लगाते वक्त यूज़ कर सकते हो जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आपकी कटिंग उगेगी उगेगी। तो ये भी एक मेथड है कटिंग लगाने का पौधों को उगाने के लिए बहुत जल्दी से। और भाई कुछ पौधे तो इतने आसान है, इतने आसान है कि एक पत्ते से, पत्ते क्या, एक टूटे पत्ते से भी आप उसको उगा सकते हो, कटे फटे पत्ते से भी। ये देखो सेंसेवेरिया के स्नेक प्लांट है ये, अभी कुछ ही दिन पहले देखो मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, कटा फटा सा पत्ता है ये, ये देखो इसमें जड़ बन गई है ना, और यहीं से अब प्लांट निकलना शुरू हो जाएगा। तो देखो कितना आसान है कुछ पौधों को तो उगाना, एक पत्ते से भी प्लांट उग जाता है। और बहुत सारे ऐसे प्लांट है दोस्तों जिनको कि हम एक कटे हुए लीफ से भी उगा सकते हैं, बस उसका थोड़ा सा पोर्शन मिट्टी में जाना चाहिए, वहीं से जड़ बननी शुरू हो जाती है। और बस करना आपने कुछ नहीं है, आ, इस तरीके से आपने पत्ते को दबा देना है मिट्टी में और फिर इसकी जड़ बन जाएगी। इसकी तो खैर बनी हुई है, इसको तो मैं दोबारा लगा रही हूँ आपको दिखाने के लिए, उखाड़ा था मैंने ताकि यकीन हो जाए आपको कि पत्तों से भी प्लांट उगते हैं। तो ऐसे बहुत सारे पौधे हैं दोस्तों, जैसे कि क्रोटन्स हो गए हमारे, वो भी लीफ से उग जाते हैं। बहुत सारी सुकुलेंट्स की वेराइटीज हैं, पत्थर चट्टा हो गए, मदर ऑफ थाउजेंड्स हो गई, इस तरह के बहुत सारे पत्तों वाले पौधे हैं जिनको कि हल्का सा सोइल का टच भी मिल जाए ना, तो इनके साइड में से जो इनके कर्व्स बने हुए हैं, यहाँ से इतने सारे मल्टीपल plants निकलेंगे। तो परमात्मा ने तो देखो कोई कसर नहीं छोड़ रखी किसी पौधे को उगाने की, बाकी आपकी नीयत के ऊपर है आप उसको मल्टीप्लाई करो ना करो। अब ये जैसे ये देखो, अब इसका रोयो का प्लांट है, है ना, इसमें नीचे नीचे इतने सारे छोटे छोटे पब्स निकलेंगे, उनको आप अलग अलग करके उगा सकते हो। ये देखो, ये जैसे एग्लोनिमा की वैरायटी होगी कोई भी, है ना, उसको रूट से डिवाइड करके भी आप अलग अलग पौधे बना सकते हो। तो था तो मेरे पास एक ही पौधा ही एग्लोनिमा का, फिर मैंने इसको हटा, थोड़ा कट कर करके कर करके थोड़ा थोड़ा सा रूट वाला पोर्शन ले लेके और कई जगह कटिंग लगा दी। तो इस तरीके से आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। बहुत सारे plants पब से निकलेंगे, बहुत सारों को आपको बल्ब से उगाना पड़ेगा, कुछ को रूट से डिवाइड करना पड़ेगा, कुछ पत्ती से ही उग जाते हैं, है ना, और कुछ को कटिंग के जरिए हम बड़ी आसानी से उगा उगा सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको मग्गे में दिखाई थी कटिंग, है ना। तो इस तरीके से अगर आप पौधे उगाते हो, और ये देखो कुछ दिन पहले मैंने जो रेन लिली के बल्ब थे ना वो डिवाइड किए थे और इस गमले में थोड़े से गाड़ दिए थे, और ये देखो कितने सारे प्लांट निकल आए हैं इसके, है ना। तो ये चीज़ दोस्तों जाननी बहुत ज़रूरी है कि कौन सा पौधा किस किस तरीके से उगता है। देखो बहुत सारे तरीके होते हैं, बीज से भी उगेंगे, इनके फूल आएँगे तो बीज भी बनेंगे, है ना। लेकिन कौन सा ऐसा आसान तरीका है जिससे कि हम बड़ी आसानी से और बिना नुकसान के बचे। नुकसान ये कि कई बार ऐसा होता है ना, छोटी छोटी सीडलिंग्स सीडलिंग्स होती हैं, छोटे छोटे जीव जंतु खराब हो जा कर, कर देते हैं उनको। तो इस तरीके से अगर आप प्लांट लगाते हो तो वो भी नहीं खराब कर पाते। और ये दोस्तों जो डेकोरेशन वाले प्लांट है, जैसे मैंने रेन लिली दिखाया, बल्ब से उगेंगे, इसी तरीके से इसके भी बल्ब होते हैं एस्पेरेगस वगैरह के। तो ये प्लांट भी सारे बल्ब से ही उगते हैं। लिली की कोई भी वैरायटी होगी उसके नीचे गांठ जरूर होगी, चाहे आप उसको बल्ब कह लो चाहे गांठ कह लो, तो उसको डिवाइड करके आप नए नए plants बना सकते हो। तो ये आपने देखना है कि आप किस तरीके से प्लांट को ग्रो करोगे, उसके बारे में आपने जानकारी जरूर प्राप्त करनी है। और दोस्तों धरती पे आए हैं और इसकी नेचर को ही बढ़ावा ना दें तो इससे ज़्यादा कमतर बात और क्या होगी, है ना। तो सबसे ज़रूरी काम है जिन चीज़ों के साथ हमारा गुजारा है उनको हम बढ़ावा दें। अब ये देखो मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया, ऊपर से बीज गिरे होंगे इसके मैक्सिकन पेटूनिया के, या इसमें से यही मान लो क्या sadabhaar के नन्हे नन्हे पौधे अपने आप निकल आते हैं। देखो देखो छोटे छोटे कितने सारे निकल रहे हैं इस डब्बे में भी, है ना। ऊपर से बीज झड़ झड़ के, और ये देखो कितने सारे प्लांट तैयार हो गए हैं ना। कुछ तो नेचुरली होंगे, आपको सिर्फ एक बार उनको लगाने की जरूरत है, अपने आप ही सीड गिर गिर के प्लांट तैयार हो जाएँगे उनके मौसम के आने पे। अब इनका मौसम आ गया तो अब ये देखो कितने अच्छे प्लांट तैयार हो गए हैं, ये बीज इन डब्बों में गिर गए होंगे। और इसी तरीके से दोस्तों कुछ ऐसे प्लांट है जिनको हम एक बार भी garden में लगा लेना, फिर उनके सीड अपने आप गिर के अपने आने वाले मौसम में अपने आप ही उग जाती हैं। और ऐसी बहुत सी वैरायटीज हैं plants की, इनमें sadabhaar हो गई, मैक्सिकन पेटूनियाज हो गए और बहुत सारे पौधे हैं। और सर्दियों की भी बहुत सारी वैरायटी ऐसी। और जो ये स्प्रिंग की वैरायटी इस टाइम चल रही है ना आपके garden में, ये तो बिल्कुल ही ऐसी है कि अगर एक बार आपने पौधे लगा लिए ना और इनके फिर बीज जब मौसम इनका खत्म हो जाएगा, बीज फट-फट के गिरेंगे, तो नेक्स्ट टाइम आपको कोई लगाने की जरूरत नहीं है, अपने आप से ही पौधे निकलेंगे अगर बीज वहां पड़े होंगे तो, और फिर अपने आप से ही प्लांट बन जाएँगे। ये कोई पौधे उगाए हुए नहीं है, यहाँ पहले से ही लगे हुए थे प्लांट। और जैसे कि मैंने नोस्टेशियम भी दिखाए थे आपको, मैंने कोई नहीं वो प्लांट उगाया था, शायद उसके आसपास कोई गमला होगा या बेल चढ़ रही होगी, उसके बीज झड़ के गिर गए होंगे और उसमें से अपने प्ला-, आप प्लांट निकल आए। तो ये भी एक अपने आप नेचुरली तरीका है। लेकिन उसके लिए दोस्तों उन बीजों को देखो सोइल तो मिलनी ज़रूरी है ना। अगर वो बीज फट के अगर फर्श पे गिर जाते हैं तो तो हम झाड़ू वगैरह लगाएँगे तो वो जाएँगे डस्टबिन में। लेकिन अगर उनको धरती मिल जाती है तो फिर अपने आप ही वो मौसम के आने पे अपने आप ही उगते हैं। तो आपने देखा, हमने कितने सारे तरीकों को देखा कि आप कटिंग के ज़रिए भी पौधा उगा सकते हो, सीड के ज़रिए भी उगा सकते हो, एक पत्ते के ज़रिए भी आप पौधा उगा सकते हो और पत्ता भी चाहे पूरा भी ना हो आपके पास। और इस टाइम दोस्तों बहुत सुंदर मौसम चल रहा है, आप जितने मर्ज़ी वैरायटी के plants अपने garden में इकट्ठे कर लो, तरीका आपका कोई भी हो सकता है। कुछ तो परमात्मा ने, अगर आप वहाँ कच्चा एरिया है तो अपने आप ही नए नए plants निकले होंगे। कुछ को जैसे मैंने दिखाया, आप प्रूनिंग करते हो प्लांट की, या बाहर भी कोई कर रहा है वहाँ से कटिंग लेके आ सकते हो, है ना। या बाहर आप घूमते हो, आपको कोई पौधा अच्छा लगता है, उसकी स्टेम काट लाओ, उसको ग्रो कर लो आप। और जो पौधे खाली पत्ते से ही उगते हैं, जैसे पत्थर चट्टा हो गया, मैंने स्नेक वाला प्लांट दिखाया, क्रोटन्स वगैरह हैं, बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो पत्तों से उग जाते हैं, उनको भी उगा सकते हो आप। या बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो आप नर्सरी से ले आते हो, एग्लोनीमा वगैरह हो गए, सिंगोनियम हो गए, मनी plants को भी आप उगा सकते हो। और इसका तो भाई मेरे को भी बहुत डर लग रहा था कि ये पता नहीं उगेगी नहीं उगेगी, हालाँकि स्टेम हरी थी। और ये ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन जो बिल्ली ने तोड़ दी थी मेरी, और ये देखो इसमें से फुटाव शुरू हो गया। मैंने कहा था ना आपको कि हल्का हल्का सा फुटाव शुरू हो गया है। मैंने कहा जब दिखने लायक थोड़ा सा हो जाएगा ना तभी आपके साथ शेयर करूँगी। तो भी बड़ी तसल्ली सी मिली कि मेरी बेल <laughs> चली चलाई खराब नहीं हुई। अब तो ये बस पकड़ लेगी अपना चैनल और चलती चली जाएगी। और एक तरफ ये भी लगी हुई है और इसकी डंडियाँ जो है दोस्तों बिल्कुल इसकी दीवार से ना चिपकी हुई थी, लेकिन ये देखो इसकी भी जगह जगह से ग्रोथ निकलनी शुरू हो गई, देख रहे हो, है ना। तो अब खूब बढ़िया ये प्लांट फैलेंगे और खूब ग्रो करेंगे। ये ग्रो कर रहे हैं तो आपका भी ग्रोइंग टाइम चल रहा है plants को उगाने का, बिल्कुल उगाओ अपनी अपनी तरफ से। तो दोस्तों ये प्लांट कोई कमी नहीं छोड़ेंगे उगने में, जैसा कि आप देख रहे हो कैसी कैसी कंडीशन में भी उग रहे हैं ये दीवार को पकड़ पकड़ के। और थोड़ा सा बढ़ावा अगर आपका मिल गया, इस तरह की आपने कटिंग लगा ली इन पौधों की, जैसे कि इस, इसकी लगा सकते हो बेबी सनरोज की, इसकी सिंगोनियम की, मनी plants की, कैलनकोई की, है ना, जितनी मुझे मतलब ध्यान आ रही है तो इन कटिंग को लगा के भी, और जो मैंने हार्डवुड की कटिंग दिखाई है आपको फूलों वाले पौधों की, तो लगाओ प्लांट। इतना बढ़िया मौसम है और तरीके मैंने आपको दिखाई दिए हैं, जो सा तरीका आपको best लगे उस तरीके से पौधा उगाओ और बस इंजॉय करो gardening को। अपने घर में plants को मल्टीप्लाई करो और और उगाओ ताकि आपका घर बिल्कुल हरा भरा रहे, ऑक्सीजन से भरपूर। जितनी घर में ऑक्सीजन होगी उतनी ही आप एक्टिव रहोगे और फ्रेश एयर आप सबको मिलेगी। और इससे क्या है, आपका जीवन बिल्कुल बदल जाएगा, बहुत पॉजिटिविटी आ जाएगी। और इस तरीके से दोस्तों जो हमारे किचन में फ्रूट्स आते हैं उनसे भी आप पौधे उगा सकते हो। ये अनार का पौधा ना मैंने बीच से।